ये जो चार वीडियो क्लिप्स आप देख रहे हो, इसमें से सिर्फ एक रियल है और बाकी तीन को AI की मदद से बनाया गया है। क्या आप पता लगा पा रहे हो कि इनमें से कौन सी असली है? सही जवाब है ये। अब एक और वीडियो देखो, अगर आपकी समझ में भी नहीं आ रहा है कि ये कौन है तो यह है हॉलीवुड स्टार will Smith, जो कि स्पैगेटी खा रहे हैं। और इस वीडियो क्लिप को भी AI की मदद से ही बनाया गया था लगभग एक साल पहले। और इस वीडियो को देखकर उस वक्त एक्सपर्ट्स का कहना था कि AI को रियलिस्टिक वीडियो बनाने में अभी कम से कम पाँच से सात साल लगेंगे, लेकिन सिर्फ एक साल में AI यहाँ से यहाँ तक आ गया है। और फ्यूचर में AI कहाँ तक जाएगा तो हो सकता है कि एक प्रॉम्प्ट से ही आप सारी मूवी बना सको। और ये जो तीनों क्लिप्स आपने शुरू में देखी, इन्हें बनाया गया है SORA की मदद से। और अगर SORA के बारे में आपको नहीं पता तो SORA है open AI का नया text to video generating model. वही open AI जिसने chat gpt और dall e जैसे AI प्लेटफॉर्म बनाए हैं। आपके दिमाग में कैसा भी वीडियो चल रहा हो, आप बस उसे लिखकर डिस्क्राइब करो और SORA उसे वीडियो में बदल देगा। लेकिन ये SORA वीडियो जनरेट करने के अलावा भी बहुत कुछ कर सकता है, जैसे कि ये वीडियो, मतलब इस टेक्स्ट प्रॉम्प्ट को पढ़कर आपको पता चलेगा कि इसमें एक ही सीन में चार पांच अलग अलग चीज़ें करने के लिए कहा जा रहा है और वीडियो में वो सब हो रहा है। मतलब SORA बहुत कॉम्प्लेक्स सीन को भी बहुत आसानी से जनरेट कर सकता है। और ये SORA स्क्वायर, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल किसी भी ओरिएंटेशन में फुल एच डी रिजोल्यूशन पर वीडियो जनरेट कर सकता है। मतलब आपको चाहे इंस्टा के लिए वीडियो बनानी हो, चाहे ट्विटर के लिए या फिर यूट्यूब के लिए, आप किसी भी प्लेटफॉर्म के लिए बड़ी आसानी से वीडियो बना सकते हो। आप इसे कितना भी डिटेल में प्रॉम्प्ट लिख कर दे दो, ये उसमें से कीवर्ड आइडेंटिफाई करके आपको बहुत एक्यूरेट तो नहीं लेकिन काफ़ी ठीक ठाक रिजल्ट दे देता है। जैसे कि ये वीडियोस देखो, लेफ्ट में जो प्रॉम्प्ट लिखा है उसमें से SORA ने हाईलाइटेड वर्ड्स को कीवर्ड की तरह यूज़ किया है और राइट में आप देखोगे कि उसने वैसा ही वीडियो जनरेट कर दिया है। इसके बाद ये आपकी इमेजेस को भी वीडियो में बदल सकता है, जैसे कि ये डॉग की इमेज और फिर ये उसका वीडियो, ऐसे ये सर्फिंग करते हुए दो लोगों की इमेज और फिर ये उसका वीडियो। SORA से आप अपनी एग्जिस्टिंग वीडियो को फॉरवर्ड या बैकवर्ड एक्सटेंड भी कर सकते हो। जैसे कि इन तीनों वीडियोस को देखो, इसमें एक ट्रेन है जो कि अलग अलग जगह से स्टार्ट हो रही है, लेकिन एंड तीनों वीडियोस का एक ही जैसे हो रहा है। और अगर आप किसी वीडियो को फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों तरफ एक्सटेंड कर लेते हो तो एक इनफाइनाइट लूप वाली वीडियो बन जाती है, जैसे कि ये साइकिलिंग का वीडियो। इसमें यह पता लगाना बहुत मुश्किल है कि वीडियो कहाँ से शुरू हो रही है और कहाँ पर ख़त्म हो रही है। इसके बाद आप SORA से किसी भी एग्जिस्टिंग वीडियो का एनवायरनमेंट या स्टाइल भी बदल सकते हो, जैसे एक कार का वीडियो। अभी ये एक जंगल के बीच में एक सड़क पर चलती हुई कार है, लेकिन आप चाहो तो जंगल को और घना बना सकते हो, वेदर को विंटर में बदल सकते हो। आप चाहो तो इसे ओल्ड स्टाइल कार भी बना सकते हो और साथ में जंगल को एक शहर में बदल सकते हो। इसके बाद आप किन्हीं भी दो अलग अलग वीडियो को एक सीमलेस ट्रांजिशन से जोड़ भी सकते हो, जैसे कि एक वीडियो लेफ्ट में है और एक राइट में है और बीच में जो वीडियो है वो इन दोनों को जोड़कर बनाई गई है। एक और एग्जाम्पल देखो, इसमें एक गिरगिट कैसे कबूतर में बदल जाता है आपको पता भी नहीं चलेगा। ऐसे इसमें एक तरफ ये समुद्र के पास एक इमारत है और दूसरी तरफ ये क्रिसमस डेकोरेशन है और बीच में है इन दोनों वीडियोस का एक सीमलेस ट्रांजिशन।
SORA में आप वीडियो के अंदर ही रियल वर्ल्ड इंटरेक्शन भी दिखा सकते हो। कैसे? जैसे इस वीडियो में पेंटर पेंटिंग कर रहा है तो खाली ब्रश नहीं हिल रहा, बल्कि पेंटिंग में भी कुछ नया बन रहा है। ऐसे आदमी जब बर्गर खाता है तो बर्गर में बाइट मार्क बन जाता है। इसके बाद SORA वीडियो गेम्स को भी सिमुलेट कर सकता है, जैसे कि ये माइनक्राफ्ट का गेम। आप इसे प्रॉम्प्ट दो और ये उस गेम का सिमुलेटेड वीडियो आपको तैयार करके दे देगा। और हाँ, ये dall e की तरह ही इमेज भी जनरेट कर सकता है। लेकिन सच्चाई यही है कि ये अभी परफेक्ट नहीं है, बहुत सारी चीज़ें एक्यूरेटली नहीं कर सकता, ये भी बहुत सारी चीज़ों की फिजिक्स को नहीं समझता, तो ये अजीब से रिजल्ट दे देता है। जैसे कि ये ग्लास के टूटने का एक वीडियो जनरेट किया गया तो इसे नहीं पता था कि ग्लास टूटने पर ग्लास के टुकड़े हो जाते हैं। उल्टा SORA ने इस ग्लास को और लंबा कर दिया। और कुछ जगह पर ये सब्जेक्ट की फिजिकल फीचर जैसे कि चलने का तरीका और हाथों में उंगलियां, ये सब ठीक से जनरेट नहीं कर पाता। कई बार वीडियो में मेन सब्जेक्ट के अलावा जो लोग हैं ये उन्हें ठीक से जनरेट नहीं कर पाता। जैसे इस रोबोट के पीछे जो ये आदमी है इसकी टांगे देखो। ऐसे इस वीडियो में से एक ट्रेडमिल पर दौड़ते हुए इंसान को जनरेट करने के लिए कहा गया था, लेकिन SORA ने जो इमेज जनरेट किया उसमें इंसान ट्रेडमिल पर उल्टा दौड़ रहा था। अब इसे देखो, इसमें वुल्फ के पांच बच्चों को खेलते हुए दिखाना था, लेकिन जो वीडियो जनरेट हुई उसमें से एक के अंदर से एक दूसरा बच्चा निकलते जा रहा है। ऐसे ही ये देखो, इसमें दादी ने एक फूंक मारी लेकिन मोमबत्ती बुझी नहीं, और दादी की आंखें देखो, लग रहा है वो कहीं और ही दिख रही हैं। कहने का मतलब अभी भी SORA में काफ़ी कमियां हैं, लेकिन फिर भी इसके काफ़ी सारे रिजल्ट यूज़ करने लायक हैं और कुछ तो इतने रियलिस्टिक हैं कि उन्हें पहचानना मुश्किल है। तो अब आता है बड़ा सवाल कि इस SORA के आने से किस किस को नुकसान होगा और किसको फ़ायदा। तो सबसे पहले जो स्टॉक फुटेज कंपनीज हैं जैसे एडोब स्टॉक, आई स्टॉक, इन सब का धंधा काफ़ी मंदा हो जाएगा, क्योंकि अगले कुछ सालों के डेवलपमेंट के बाद ही आपको बहुत एक्यूरेट रिजल्ट मिलने लगेंगे। इसके अलावा बहुत सारे एनिमेटर्स और थ्री डी आर्टिस्ट की नौकरी भी खतरे में आने वाली है। लेकिन यहाँ सिर्फ हम उनकी बात कर रहे हैं जो छोटे स्केल पर काम करते हैं, क्योंकि फिल्म्स वगैरह में यूज़ करने लायक फुटेज अभी कुछ साल तक तो ए आई शायद नहीं बना पाएगा। लेकिन इससे कई लोगों को फ़ायदा भी होगा। ब्रांड्स को अपने प्रोडक्ट साइड शूट करने पर पैसा खर्च नहीं करना पड़ेगा। बड़े और महंगे शॉट्स को बनाना बहुत आसान हो जाएगा। जैसे कि ये मल्टी टीवी वॉल, अगर इसे शूट करने के लिए सच में टीवी का सेटअप किया जाए तो काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च होगा। इसके बाद नए कंटेंट क्रिएटर्स जिन्हें एनिमेशन या एडिटिंग नहीं आती, वो सिर्फ प्रॉम्प्ट राइटिंग सीख कर ही उन सारे क्रिएटर्स से आगे निकल सकते हैं जो खुद से अपनी वीडियो एडिट या फिर एनिमेट करते हैं। और अब तो खुद यूट्यूब भी ए आई टूल को यूट्यूब पर लाने की बात कर रहा है। लेकिन इसके लिए भी एक क्रिएटर वाला माइंडसेट होना ज़रूरी है। सिर्फ ए आई आपको एक बड़ा कंटेंट क्रिएटर नहीं बना सकता। देखो सिंपल सी बात है, जब dall e और मिड जर्नी जैसे ए आई टूल आए थे तो इस तरह की इमेज जनरेट करते थे, और आज आप रियल और ए आई इमेज में फ़र्क भी नहीं कर सकते। और यही SORA के साथ होगा। एक दो साल बाद आप रियल और ए आई video में अंतर भी नहीं कर पाओगे। बाकी आपका क्या मानना है कमेंट करके बताओ। SORA और मिड जर्नी जैसे ए आई टूल हम इंसानों को कभी रिप्लेस कर पाएंगे या नहीं? और जिन्हें इस SORA के बारे में जानने की ज़रूरत है उन तक ये वीडियो शेयर करो। बाकी जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।